कोरोना से ग्रस्त होने पर ठीक होकर अपना स्वस्थ जीवन व्यतीत कर लोगों को प्लाज्मा दान करने के लिए जागरूक किया जा रहा है। आपको बता दें कि करनाल उपायुक्त निशांत कुमार यादव के नेतृत्व में एस डी एम असंध साहिल गुप्ता व जिला रेड क्रॉस सोसाइटी करनाल के आह्वान पर लोगों को जागरूक किया जा रहा है। करनाल जिला में हरियाणा सरकार द्वारा करनाल कल्पना चावला राजकीय मेडिकल कॉलेज में प्लाज्मा बैंक बनाया गया है। कोरोना योद्धा यहां आकर प्लाज्मा दान कर सकते हैं और दूसरे रोगियों को जीवन दान दे सकते हैं। चिकित्सकों का कहना है कि प्लाज्मा दान करने से शारीरिक रूप से कोई नुकसान नहीं होता, बल्कि पंद्रह दिन के बाद ऐसे व्यक्ति के शरीर में प्लाज्मा दोबारा बन जाते हैं। प्लाज्मा दान को लेकर घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। जिले में अभी तक अट्ठाईस व्यक्ति प्लाज्मा दान करने के लिए आगे आए हैं। इनमें से एक लड़की रोमिका भी शामिल है। उपायुक्त निशांत कुमार यादव ने जिला प्रशासन की ओर से शनिवार को लघु सचिवालय के सभागार में प्लाज्मा दान करने वाले कोरोना योद्धाओं को प्रशंसा पत्र व एक विशेष मोमेंटो देकर सम्मानित किया। उपायुक्त ने बताया कि के सी जी एम सी के प्लाज्मा बैंक में स्टोरेज की अच्छी खासी क्षमता है और यह एक साल तक सुरक्षित रह सकता है। कोरोना योद्धा स्वेच्छा से कोरोना रोगियों के इलाज के लिए अपना प्लाज्मा दान कर सकते हैं। उन्होंने बताया कि करनाल जिले में करीब सात हजार व्यक्ति कोरोना को हराकर स्वस्थ जीवन जी रहे हैं। प्रशासन इन सभी लोगों के निरंतर संपर्क में है और उन्हें प्लाज्मा दान करने के लिए जागरूक कर रहा है। सामाजिक संगठनों का भी इसमें सहयोग लिया जाएगा। इस मौके पर रेड क्रॉस सोसाइटी करनाल के सचिव कुलबीर मलिक ने बताया कि अभियान आगे भी जारी रहेगा ताकि अधिक से अधिक लोग इसे प्रेरणा लेकर प्लाज्मा दान कर सके और दूसरों का जीवन बचाने के लिए प्रोत्साहित कर सके। प्रतिदिन सौ से डेढ़ सौ व्यक्तियों को मोटिवेट किया जा रहा है। इस मुहिम में लोगों के घर घर जाकर प्लाज्मा दान करने के लिए आगे आने को मोटिवेट करते हैं। उन्होंने कहा कि जो व्यक्ति किसी कारण से प्लाज्मा दान करने के लिए मेडिकल कॉलेज में आने को असमर्थ है, रेड क्रॉस की तरफ से उसके घर वाहन भेजा जाएगा, जिसमें बैठकर व्यक्ति के सी जी एम सी आ सकता है और प्लाज्मा डोनेट कर सकता है। इस अवसर पर प्लाज्मा दान कर चुके आंध्र प्रदेश के एक बिजनेसमैन राजा शेखर और उनकी इक्कीस वर्षीय बेटी रोमिका ने अपने अनुभव साझा किए। इस मौके पर सुमित मनोज खटपाल, कृष्ण कुमार, धर्मवीर, अश्विनी कुमार, पंकज गर्ग, विकास जांगड़ा, तेजवीर सिंह, रवि कुमार, देवी दयाल, करमवीर, प्रदीप कुमार को सम्मानित किया गया। करनाल से Samachar Express की रिपोर्ट।
मैं एक तो पहली महिला हूँ जिसने प्लाज्मा डोनेट किया और दूसरी बात, अच्छा लग रहा है किसी की मदद करके और किसी की जान बचेगी तो बहुत अच्छा लग रहा है।
क्या कुछ संदेश देना चाहेंगे?
जो भी कोविड पॉजिटिव थे और रिकवर कर चुके हैं और एंटीबॉडीज़ फॉर्म हो चुके हैं, वो डेफिनेटली प्लाज्मा दीजिए, क्योंकि ऐसा करने से और लोगों की जान बच सकती है।
आपका नाम?
रोमिका।
अ,
इसलिए सम्मानित किया गया।
आज हमें जो सम्मानित किया गया है, हमने कोरोना पॉजिटिव हुए थे, उसके बाद जैसे कि हम रिकवर होने के बाद हमारे पास रेड क्रॉस से फ़ोन आया था कि क्या आप प्लाज्मा डोनेट करना चाहेंगे, तो हमने अपनी कंसेंट दी थी। तो ये रेड क्रॉस वालों ने हमारे घर से ब्लड सैंपल लेकर हमारा एंटीबॉडी टेस्ट किया, जिसमें हम पॉजिटिव आए। तो उसके बाद हमारे पास हमने कॉल आई कि किसी को रिक्वायरमेंट है प्लाज्मा की, तो हमने जाकर कल्पना चावला में प्लाज्मा डोनेट किया। और मैं अपने दिल से कहता हूँ कि ये प्लाज्मा डोनेट करने के बाद मुझे इतनी खुशी हुई कि हमारे से किसी न किसी की ज़िंदगी बच पाएगी। मैं शहर के सभी जो हमारे कोरोना वॉरियर्स हैं, जो कोरोना से जीत चुके हैं, उनसे अपील करना चाहूँगा कि वो आगे आएँ और जाकर कल्पना चावला में अपना प्लाज्मा डोनेट करें, जिससे कि आपके साथ और लोगों की ज़िंदगी भी बच सके।
आपका नाम?
पंकज गर्ग।
अभी तक चिंता की बात यह है कि पूरे हमारे ज़िले में सिर्फ अठारह लोगों अट्ठाईस लोगों ने ही प्लाज्मा दिया है, जबकि हमारी एंटिसिपेशन है कि लगभग साढ़े छः हज़ार लोग जो है वो ठीक होकर अपने घर जा चुके हैं। तो आज हमने जो हमारे प्लाज्मा डोनर्स थे उनको सम्मानित किया है, उनसे चर्चा की है और हम इसको मुहिम के तौर पे आगे लेकर के जाएंगे। जितने भी लोग हैं जो प्लाज्मा डोनेट करेंगे उनके घर के बाहर हम प्लाज्मा डोनर्स का, वॉरियर्स का सर्टिफिकेट भी लगा रहे हैं और हमें उम्मीद है कि आने वाले समय में डोनर्स की संख्या निश्चित रूप से बढ़ेगी।
क्या एक डर रहता है, भय रहता है कि हम प्लाज्मा डोनेट करेंगे तो फिर से हम कोई कोविड पॉजिटिव ना हो जाए, या मन के अंदर कोई शंका जिसके कारण?
I think एक, एक डर है जो बिल्कुल ठीक नहीं है, क्योंकि सब एक्सपर्ट्स ने बताया है प्लाज्मा डोनेशन पूरी तरह से सुरक्षित है, किसी भी तरह की कोई वीकनेस, कमजोरी इसमें अपेक्षित नहीं है, पूरी पूर्णतया सुरक्षित भी है और आगे लोगों की ज़िंदगी बचाने में काम आता है। तो मेरा आग्रह रहेगा कि ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में जो लोग ठीक हो चुके हैं वो अपने एंटीबॉडी टेस्ट कराएं और एंटीबॉडीज़ पॉजिटिव आने पे प्लाज्मा ज़रूर डोनेट करें।
तो ये थे।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।
J B D Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at J B D Banquets Enterprise.